यदि हम नाखून के बारे में बात करें तो नाखून हमारे हाथ और पैरों के अंदर पाए जाते हैं। नाखून उम्र भर बढ़ते ही रहते हैं। ये प्रोटीन कराटिन से बने होने की वजह से काफ़ी अधिक कठोर होते हैं। आपको बता दें कि नाखून को समय समय पर साफ करते रहना चाहिए, क्योंकि उनके अंदर गंदगी फंस सकती है और यह आपको बीमार कर सकते हैं। लेकिन नेचुरली रूप से नाखून हमारी उंगली को चोट से बचाने के लिए होते हैं। इसके अलावा प्राचीन काल के अंदर हम लोग नाखून की मदद से मांस को चीरने का काम भी करते थे। जिस तरह से जानवर अपने नाखूनों का इस्तेमाल करते हैं, जिस प्रकार से हर धर्म के अंदर दूसरी चीज़ों के बारे में शुभ अशुभ के बारे में बताया गया है, उसी तरह से नाखून के बारे में भी बताया गया है। अक्सर जब हम नाखून को काटते हैं तो हमें ये कहा जाता है कि नाखून को जलाना नहीं चाहिए, यह अशुभ होता है। तो आज हम आपको बताते हैं कि नाखून को जलाना अशुभ क्यों माना जाता है। नंबर वन, नाखून जलाना शुभ या अशुभ। दोस्तों, नाखून को जलाना अशुभ माना गया है। वास्तुशास्त्र के अंदर इसको अशुभ कहा गया है। नाखून को जलाने के कई सारे नुकसान होते हैं, तो हम यहाँ पर इसके बारे में बताने का प्रयास करते हैं कि यदि आप नाखून को जलाते हैं तो फिर क्या-क्या नुकसान हो सकता है। नंबर टू, नाखून जलाने से लक्ष्मी नाराज हो जाती है। यदि आप नाखून को जलाते हैं तो उसकी वजह से लक्ष्मी नाराज हो जाती है। हालांकि इसके पीछे क्या गणित है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, मगर ऐसा माना जाता है। इसलिए भूलकर भी अपने नाखूनों को जलाना चाहिए। जब लक्ष्मी नाराज हो जाएगी तो आपके घर में धन की कमी हो सकती है और आपको आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नंबर थ्री, नाखून जलाने से धन हानि होती है। दोस्तों, यह माना जाता है कि यदि आप नाखून को जलाते हैं तो उसकी वजह से आपके घर में धन हानि होती है। इसलिए बेहतर यही होगा कि आपको रात के अंदर नाखून को नहीं जलाना चाहिए और दिन में भी नाखून को नहीं जलाना चाहिए। ऐसा करना जरा भी अच्छा नहीं माना जाता है। यदि आपके घर में पहले से ही धन का दुरुपयोग हो रहा है तो इन सब चीज़ों को करने से आपको बचना होगा। नंबर फोर, रात में नाखून को जलाने से घर में बुरी ऊर्जा का प्रवेश। दोस्तों, ऐसा भी माना जाता है कि यदि आप रात के अंदर नाखून को काटते हैं या फिर उसको जलाते हैं तो इसकी वजह से आपके घर में बुरी ऊर्जा का प्रवेश हो सकता है। इसलिए आपको रात के अंदर नाखून को काटना और जलाने से बचना चाहिए। आपने इसलिए ही तो अक्सर सभी को दिन में नाखून को काटते हुए देखा होगा।
तो यदि आप नहीं चाहते हैं कि आपके घर के अंदर बुरी आत्माएँ प्रवेश करें, तो फिर आपको इस तरह के गलत कार्य करने से बचना होगा। नंबर फाइव, नाखून को जलाने से होता है भाग्य को नुकसान। दोस्तों, चीन जैसी कुछ जगहों पर यह माना जाता है कि नाखून को नहीं जलाना चाहिए। यदि आप नाखून को जलाते हैं तो इसकी वजह से आपके भाग्य को नुकसान हो सकता है। माना जाता है कि जो इंसान नाखून को जलाता है वो अपने भाग्य को जलाता है, इसलिए नाखून को काटकर ही फेंक देना चाहिए, वरन उनको जलाना नहीं चाहिए। यदि आपका भाग्य अच्छा नहीं चल रहा है तो फिर आपको भूलकर भी नाखून नहीं जलाना चाहिए। यह आपके लिए और अधिक समस्याओं को खड़ी कर सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नंबर सिक्स, नाखून जलाना लाता है बीमारियां। दोस्तों, वहीं यदि हम बात करें अमेरिका जैसे देश की तो वहां पर भी नाखून को जलाना अशुभ माना जाता है। यह माना जाता है कि यदि आप नाखून को जलाते हैं तो ये बीमारी लेकर आता है, इसलिए आपको भूलकर भी नाखून को नहीं जलाना चाहिए। नंबर सेवन, नाखून जलाने को मौत से जोड़कर देखा जाता है। दोस्तों, कुछ जगहों पर यह भी माना जाता है कि नाखून को जलाने से इंसान जल्दी ही मर जाता है। इसके पीछे का तर्क ये होता है कि जब इंसान मरता है तभी उसके नाखूनों को जलाया जाता है। एक जिंदा इंसान के नाखूनों को जलाना अच्छी बात नहीं होती है, इसलिए नाखूनों को नहीं जलाना चाहिए। नाखून को जलाना आत्मा को परेशान करता है। अमेरिकी मान्यताओं के अनुसार यदि आप नाखून को जलाते हैं तो यह आपकी मान्यताओं को परेशान कर सकता है, इसलिए किसी भी इंसान को अपने नाखून को नहीं जलाना चाहिए, वरन यूं ही कचरे के अंदर फेंक देना चाहिए। नंबर एट, नाखून जलाना आपकी सुख और समृद्धि को नष्ट करता है। दोस्तों, यदि आप नाखून जलाते हैं तो माना जाता है कि इसकी वजह से आपके घर की सुख और समृद्धि नष्ट हो जाती है, इसलिए आपको भूलकर भी नाखून नहीं जलाना चाहिए। जो लोग ऐसा करते हैं वे जाने अनजाने में खुद को ही नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। नंबर नाइन, अफ्रीका में नाखून जलाने को माना जाता है शुभ। दोस्तों, आपको बता दें कि नाखून जलाने से जुड़ी जो मान्यताएं हैं उनके विपरीत अफ्रीका के अंदर नाखून जलाने को अशुभ नहीं माना जाता है। वहां पर नाखून जलाने को शुभ संकेत के तौर पर देखा जाता है। अफ्रीका के अंदर जब नए साल की शुरुआत होती है तो लोग आग के अंदर अपने नाखून को जला देते हैं। यह माना जाता है कि पुरानी चीज़ों को नष्ट करने से नई चीज़ों के आने का रास्ता खुलता है।
इसके अलावा अफ्रीका के अंदर लोग नाखून को इसलिए भी जलाने का काम करते हैं ताकि इसकी मदद से बीमारी और बुरी ऊर्जा को दूर किया जा सके। यहाँ पर नाखूनों को जलाने से दुर्भाग्य दूर होता है, ऐसा माना जाता है। इसके अलावा वहाँ पर यह भी माना जाता है कि नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए नाखूनों को जलाया जाना जरूरी होता है। कुछ अफ्रीकी संस्कृतियों में विवाह के बाद दुल्हन के नाखून जलाए जाते हैं। यह एक शुभ प्रतीक माना जाता है जो दुल्हन को अपने नए जीवन में खुशी और समृद्धि लाता है। नंबर टेन, जापान में भी माना जाता है नाखून जलाने को बुरा। दोस्तों, आपको बता दें कि नाखून जलाना जापान के अंदर भी बुरा माना जाता है। जापानी लोगों के अनुसार किसी भी जिंदा इंसानों के नाखून को नहीं जलाना चाहिए। नाखूनों को जलाने से दुर्भाग्य आता है। इसके अलावा जापान के लोग भी यह मानते हैं कि नाखूनों को जलाने से मौत हो सकती है, या कहें कि नाखूनों को जलाना मौत का प्रतीक माना जाता है। इसके अलावा जापान के अंदर यह भी माना जाता है कि नाखून को जलाने से बुरा भाग्य आ सकता है और दुर्घटना होने का डर बना रहता है। इस संबंध के अंदर कई सारी कहानियां जापानी लोगों के पास मिलती हैं। पहली कहानी के अनुसार एक लड़की ने अपने नाखूनों को जलाया तो वो बीमार पड़ गई। इसके अलावा एक अन्य कहानी के अनुसार जब एक बच्चे ने अपने नाखून को जलाया तो बुरी आत्माएं उसको परेशान करने लगी। नंबर 11 कोरिया में नाखून जलाने से जुड़ी मान्यताएं। दोस्तों, कोरिया के अंदर भी नाखून जलाने को अशुभ माना जाता है। कोरियाई लोगों के अनुसार किसी भी जिंदा इंसान को नाखून नहीं जलाना चाहिए। माना जाता है कि नाखून को जलाने से घर में अशांति आती है और धन हानि होती है। मान्यताओं के अनुसार यदि कोई नाखून को जलाता है तो इसकी वजह से ऊर्जा का क्षय होता है और इंसान बीमार पड़ सकता है, इसलिए नाखून नहीं जलाना चाहिए। इसके अलावा लोग ये भी मानते हैं कि यदि कोई नाखून को जलाता है तो इसकी वजह से घर के अंदर कलह होने के चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाते हैं, इसलिए नाखूनों को नहीं जलाया जाना चाहिए। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर नाखूनों को जलाना अशुभ माना जाता है, इसलिए आपको कभी भी नाखूनों को भूलकर भी नहीं जलाना चाहिए। यदि आप अपने नाखूनों को काटते हैं तो उनको आपको एकत्रित करना चाहिए और बाहर फेंक देना चाहिए।